So hello everyone and welcome back to the channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे Download और इंस्टॉल कर सकते हैं टर्बो सी प्लस प्लस को अपने सिस्टम में, और यहां पे मैं आपको प्रोग्राम रन करके भी दिखाऊंगा, ठीक है, कंपाइल और रन करके भी दिखाऊंगा। तो चलिए यहाँ पे इसको Download करते हैं और इंस्टॉल करते हैं। और दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और यहाँ पर टेक चैनल को जो है टेक कोड को आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो है हम लोग अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र ओपन के बाद आपको लिखना है Download, ठीक है, आपको यहाँ पे लिखना है Download एंड इंस्टॉल, ठीक है, टर्बो सी प्लस प्लस, ठीक है, आपको इतना लिखना है। बहुत सारे दोस्तों यहाँ पे लिंक आ जाएंगे जो कि आप Download कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहले वाले लिंक पे क्लिक करते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो टर्बो सी प्लस प्लस है यहाँ पे इसको हम लोग Download कर लेते हैं, ठीक है। तो जैसे ही Download यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे जो टर्बो सी आप देख सकते हैं 3.2 जिप है, ये मेरा Download हो गया है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, फाइल को। तो दोस्तों यहाँ पे जो मेरा Download हो गया है, अब यहाँ पे चलते हैं अपने डेस्कटॉप पे और वहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं डेस्कटॉप पे आ चुका हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं टर्बो यहाँ पे सी थ्री पॉइंट टू जिप दिख रहा होगा। इसको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे एक्सट्रैक्ट फाइल पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं ओके पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे जो मेरी फाइल है वो एक्सट्रैक्ट होकर के ये दोस्तों यहाँ पे आप फाइल आ चुकी है। अब इस पर मैं क्लिक कर दूंगा, ठीक है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। उसके बाद ये जो सेटअप डॉट ई एक्स ई है इसी पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये जो है आपका इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरा ये इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ और तब तक आप जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो यहाँ पे जो है मेरा इंस्टॉल हो गया है, welcome to install shield wizard for turbo C plus plus three point two. उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट पे मैं क्लिक करूँगा। उसके बाद आपको यहाँ पे I accept पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे जो है आपका इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो this may take several minute, तो थोड़ा सा टाइम ले सकता है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। फिर मैं आगे आपको बताता हूँ स्टेप। तो दोस्तों यहाँ पे जो है मेरा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे दोस्तों मैं फिनिश पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैं फिनिश पे क्लिक कर दिया, अब यहाँ पे मेरा ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि रन किस तरीके से करना है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम लोग इसे ओपन करेंगे, ठीक है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट टर्बो सी प्लस प्लस पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और फिर मैं आपको बताता हूँ कि क्या करना है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो है आपको फाइल पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको न्यू पे क्लिक करना है। न्यू पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपना कोड लिखना है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ठीक है, हैज़ इंक्लूड, फिर उसके बाद S T D I O dot H लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंट मेन लिखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको करली ब्रैकेट बनाना है। फिर यहाँ पे आपको लिखना है प्रिंटफ, ठीक है।
प्रिंटफ के बाद दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए मैं लिख देता हूँ हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो यहाँ पे ये मैंने लिख दिया, उसके बाद यहाँ पे सेमी कॉलन लगा दिया और यहाँ पे दोस्तों आप जो है रिटर्न ज़ीरो लिख दीजिए, बस इतना सा करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कंपाइल दिख रहा होगा, आप अल्ट्रा एफ नाइन से जो है कंपाइल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कंपाइल हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको रन करने के लिए आपको यहाँ पे रन पे क्लिक करना है और यहाँ पे कंट्रोल जो है प्लस एफ नाइन आपको यहाँ पे दबाना है, ठीक है। तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस एफ नाइन कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आपको यहाँ पे देखना है, ठीक है, यहाँ पे आउटपुट अगर देखना है तो आपको यहाँ पे जो है तो यहाँ पे आउटपुट देखना है तो A L T plus F five आपको यहाँ पे प्रेस करना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हेलो वर्ल्ड लिख के आ चुका है, ठीक है। A L T F nine है, कंपाइल होता है तो A L T F five से दोस्तों यहाँ पे जो है आप आउटपुट भी देख सकते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये देखिए हेलो वर्ल्ड लिख के आ गया है। I hope दोस्तों आपको ये चीज़ समझ आया होगा कि किस तरीके से करना है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करेगा और चैनल पे नए हो तो दोस्तों यहाँ पे सब्सक्राइब जरूर करेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।